इतनी सर्दी में लोगों को घर तो देने से रहे, लेकिन नेता जी बुल्डोजर दरूर चलवा रहे हैं, और इतने समय से वो अवैद नहीं थी, वो जो परिवार, जो 4000 परिवार जो है, वो जो बेगर होंगे, सरकार ने क्या प्लैन डेडी कर रखा है, इतनी सर्दी में, इस वीडियो स्पॉंसर्ट बाइब एसी एन नौन एसी लोज वाइफाइ चनेक्शन फेसिलिटी सेपरेट लॉकर ट्वेटी इन मच्मो अड्रिस सूपर्मार्केट अपोजिट चेटन स्कूल गुलबर्गा देखे मैं आपको बता दू यह जो जो बुल्डोजर जो चला रह है बाबा जी और लोगों को जो है बेघर करने का काम कर रहे हैं इतनी सर्दी में लोगों को घर तो देने से रहे लेकिन नेता जी बुल्डोजर जरूर चलवा रहे हैं नेता जी के नेता जी बुल्डोजर इसलिए चलवा रहे हैं क्योंकि जंता को भी तो पता चले लोग सरकार के पास प्रोजट क्या है और इतने समय से वो अवैद नहीं था वो जो परीवार जो 4000 परीवार में बेगर होंगे मुक्हे मंतरी, खड़े हो जाएं तस्मीरत, मुक्हे मंतरी को पता चल जाएगी, जो घरों पर बुल्डोजर चलाना बहुत असान है, लेकिन किसी के घरों को बसाना बेहद मुश्किल है, मुक्हे मंतरी जी हो, चाहे बीजे पी के नेता हो, इनके खुद के घर और परिवार रही है यह परिवारों की कीमत नहीं समझते हैं दूसरों के घर पर बुल्डोजर चला रहे हैं अगर सोची एतनी रात में आपके घर पर बुल्डोजर चल जाए आप क्या करें लेकिन मैं आपको बताता हूं बहुत सारे ऐसे डॉक्मेंट्स भी आसामने निकल कर आए हैं जि बावजूद भी अब उन कहरों के ओपर बुल्डोजर चल रहा है आप मुझे बताईए सरकार इसमें क्यों नहीं बोल रही है यह मामला बहुत संबेदन सील मामला है हिंदू-मुस्लिम हो रहा है कि हुआ मेरी बास सुनिए अभी क्या है न देश की जंता जो है इतनी पाग हो गई है अभी 4000 पडिवार के घर पर बुल्डोजर चल रहा है ना इनका सब का ध्यान अटा दिया हिंदू-मुस्लिम पर तुम जाओ पठान का भी रोध करते रहो तुम बाइकार्ट गैंग में अटकाते रहो जंता को बाइकार्ट करते रहो हम इदर 4000 पडिवार पर बु यह आप वृली बात करिए अंधभकतों वाली बात करिए जो गोबर ओर मुत्र वाली बात करते हैं ठीकर ना गोबर भी बड़ीो डेवर चेहरी जाए मिę ए गीजेए मिदा मोदनरों का मfikरता है ठीक्गेजी ना मोजी महलाए बैठी है धरणाल देके हमारा घर न उजाड़ा जाए तो उनको बोलते है जिहादी है मैं बता तो रहूं जो बीजेपी के विरोध में बोले हैं सारे जिहादी हैं यह सारे देशबक्त भाजपा में भरे हुएं अभी देखे न बीजेपी के एक नेता ने कैसे लड़की को घसीटा देखे न आपने बीजेपी के नेता ने कुल जित्रिंग सेंगर ने बेटी के साथ बलतकार किया वो सारे आपको सारे जो विरोध करते न बीजेपी का वो सब जिहादी हैं तो सारे जिहादी हैं तो देश में क्यों रख रखा है एक काम करिए यह पर्मानू है आपकी चलाने के उकाद तो कहीं है नहीं आप चाहिना पाकिस्तान पर चला नहीं सकते हैं गोली भी तो आप वो पर्मानू हमारे उपड़ी दाग दीजिए अगर जिस परिवार से आप यह सोची घर जो हजारो लाको सपनों को सहच के फिर घर बनाया जाता है अब उस घर के ओपर बुल्डोजर चलेगी अब एक बात आप मुझे बताईए अवेद घर में किसी को रहने का सौक है यह बताईए आप मुझे आप मुझे और दूसरी बा इसमील जीार है जबसे बीजफी सरकार है आपसे यह कहता हूं कि कितने आप राद्यों के घ़र पीजेपी वालों के घर पर बुल्डोजर चल गया विज़ी वंकुंत खबर मेरे नहीं देखते लगता है नहीं कुल्डी शेंगर की पर शाहिए चला है विज़ी आप इसल कम यह चला सबूत मिटाने के लिए अच्छा ठीक है अब इस ने मेरी बातों सुन लिए कुल्दिप्सिंग सेंगर इसने बलतकार किया चल गया उनके घर पर य larg shear कुलदीप निट सन्गर के कितनी प्रौपर्टी गिरा दी जरू हमें भी बताइए हम भी जानना चाहते यह बताइए ना आप मुझे बते Fagri Jakarta कि कितनी प्रश्पर्टी कितनी property कि जिर रहा, यह तो बता दिया है, बलतकारी हैं सारे के सारे, कितने प्रोपर्टी किरा दी, अभी मनोज मित्तल, बीजेपी वाला, अरे उन तो लिजे, काय का लाइन ऑडर, योगी जी लाइन ऑडर हैं, हमें ड़ला रही हैं आप योगी जी के नाम से, हम डगते हैं योगी जी मैं भीक मांगी 35 साल, मैं भीक मांग के खाया, मैंने स्ट्रेशन पे चाय बेकी, वो दिन में चार बर सूट बदल ला है, तो देख रही है, कौन फकीर है, कौन गरीब है, अमीर है, आप समझ नहीं है, मैं आप से पूछ रहा था, कि आप मेरे को क्या रही थी, कि मोदी जी बह सब्सक्राइब तो आप से अंड़ी सब्सक्राइब ने से ब्री कर दो चीए तया, विए अन्जना जी आप से अदेख लाएब तो आन्जना, जी अप पाकिस्तान को देखेzd पाकिस्तान का क्या हल यहिर बारा शें शोड़ो में भुश क्या देख बहुत है बारत जोड़ो सबके सबक्सक्राइब मेरे नहीं कोई चाहीत जो है मेरे को अपने भाई को बनाना चाहेंगी कौं चाहेंगे है को अच्छा काम कर रहेए तो यह सब सबस्द्री शुन्वार बहुत लेकर परिपर्स hacen परिवार के लोगों से मिलने भी जाओंगा यह भी हो सकते अच्छा फलतानी जाएंगे विल्कुल जाएंगे क्या लगता आपको क्या देश की नियाई-पालीका पर पूरा देश भरोसा करता है और मैं कहुंगा कि देश की नियाई-पालीका को एक ऐसा पैस्ता सुनाना चाह लिए जिससे जो 4000 परिवार हैं वह ऐसी थंड के दौरान ऐसी सर्दी के दौरान बेघर ना हो चाहिए सर्दी हो चाहिए घर में हो बेघर ना हो जाहिन जाए भारत वंदेमाद्व